दोस्तो रोजाना गवर्रमेंट जोब्स की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हैं से सब्सक्राइब कीजिए और साथी साथ बेल ऐकन को भी दबा ले दोस्तो एक बार फिर से माप के लिए SSC MTS की बंपर भरती की अपडेट लेके आ चुके हैं भरती नोटिफिकेशन जारे हो चुका है 2024 के लिए दस्वी पास केंडिडेट इस भरती के लिए अपलाई कर सकते हैं ओल इंडिया से मेल फीमेल दोनों आवेदन कर सकते हैं 1500 से अधिक वेकेंसिज निकली है मल्टी टास्क नस्टाप और हवलदार पोस्ट के लिए इस वीडियो में आपको कम्पलीट जानकारी दिखाएंगे कि क्या है आपर पोस्ट वाइज वेकेंसिज है क्या इलजिबिलीटी का राइटेरिया है एकजाम पैटर्ण सले बस आपका क्या रहेगा कैसे आप इस बरती की नोटिफिकेशन की पीडियाप डाउनलोड कर सकते हो कैसे एपलाई कर सकते हो और कब से कब तक आप एपलाई ऑनलाइन कर सकते हो स्टैप अई स्टैप पूरी जानकारी हिंदी में देखने के लिए बने रही है हमारे साथ इस वीडियो में अंतक इस वीडियो को पुरा देखने पर आपके सभी स्वाल और आउट के लिए रोंग तो जलिए दोस्तों बिना कोई वक कवाई सुरू करते हैं SSC MTS भरती 2024 की पूरी जानकारी जियों दोस्तों स्टाप सेलेक्शन कमिशन करमचारी चेन आयोग SSC के इंतरगति भरती निकली है पोस्ट यापर मल्टी टास्किंग नोन टेक्निकल स्टाप MTS और हवलदार की 1500 से अधिक वेकंसिज निकली है इसके लिए आविदन परकिरिया 7 मई 2024 से सुरू होने जारी है मई 2024 की ये बड़ी भरती की अपडेट आ चुकी है लास्ट एट अपलाई ओंलाइन करने की 6 जून 2024 है कंप्यूटर बेस्ट एक्जाम की डेट जुलाई से अगस्त 2024 है लेवल वन के अंतरगत से लिए परती महा के लिए दस्वी पास केंडिडेट अपलाई कर सकते है 18-25 और 27 वर्स आयू सीमा है एप्लिकेशन फीज जनरल OBCWS कैटिकरी के लिए सूरूपे है SST female EX सरिस्मेन को फीज जमा नहीं करनी होगी पैमेंट आप net banking, credit card, debit card और SBA bank चालाँ से कर सकते हो सलेक्शन होगा MTS के लिए computer based exam के आधार पे हवलदार के लिए computer based examination, physical efficiency test, PTA और physical standard test, PST के आधार पे होगा computer based exam pattern की बात करें जो यहाँ पर numerical and mathematical ability के लिए 20 questions होगे, 60 marks होगे, reasoning ability और problem solving के लिए 20 questions, 60 marks होगे general awareness के लिए 25 questions, 75 marks, English language और comparison के लिए आप पर 25 questions, 75 marks होगे तो यहाँ पर apply आप online कर सकते हो, all India से apply कर सकते हो ssc.goe.in portal से यह की official government website है दोस्तों इस भरती की notification की PDF डाउनलोड करने के लिए आउट directly apply online करने के लिए आपको हमारी website ind.sarkarinokri.in का लिंक नीचे description फलस फर्स्ट कमेंट बोक्स में मिल जाएगा और हमारी इस page पर विजिट करके इस page के end में आप देख सकते हो important link का यह section दिया गया है जैसे आप notification apply online या फिर official website link पर क्लिक करोगे तो इसका official portal open हो जाएगा apply online करने के लिए right side में उपर ही login और register का link दिया गया है जिस पर क्लिक करके आप apply कर सकते हैं फिर यहां से भी apply link पर क्लिक करके आप apply कर सकते हो notification आपको 7 मही को notice board के इस section में आपर दे दिया जाएगा 7 मही को आप इस link पर क्लिक करके आँसे एक notification डाउनलोड कर सकते हो और complete detail चेक आउट कर सकते हो apply online करने से पहले तो दोस्तो इस तरह से आप SSC MTS भरती के लिए 7 मही से आप 6 जून तक online आविदन कर सकते हो तो दोस्तो इस वीडियो में बस इतना ही I hope इस वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो इसे like और share जरूर करें साथी साथ दोस्तो गर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इस पर हम डेली गावर्मेंट जोब्स की ऐसी बिग अपडेट अप्लोड करते हैं